हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ हैं, मस्त हैं और आपकी पढ़ाई काफ़ी अच्छे तरीके से चल रही है। प्यारे बच्चों, आज की इस क्लास में मैं आपको पढ़ाऊंगा pleiotropy यानी कि बहुप्रभाविता के बारे में। बहुप्रभाविता क्या होती है इसके बारे में हम समझेंगे, इसका एग्जाम्पल क्या है इसको हम समझेंगे। सिंपल सी बात है, अगर हम बहुप्रभाविता की बात कर रहे हैं तो इसको इंग्लिश में कहते हैं हम pleiotropy, जिसको हम हिंदी में कहते हैं बहुप्रभाविता। अब बहुप्रभाविता की बात करते हैं तो सिंपल सा नाम जो है बहुप्रभाविता, उस नाम से ही पता चल जाता है कि बहु का मतलब क्या होता है, बहुत सारे, प्रभाविता का मतलब होता है प्रभाव। यानी कि हम जहां पर सिंगल जीन के द्वारा बहुत सारे प्रभावों को, बहुत सारे इफेक्ट को देख सकते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, बहुप्रभाविता कहते हैं। ठीक है, सिंपल सी बात। यानी कि हम बात करते हैं तो जो एक सिंगल जीन है ना, एक जीन क्या करे, मल्टीपल कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करे, बहुत सारे लक्षणों को दर्शाए, उसको हम क्या कहते हैं, बहुप्रभाविता कहते हैं। ठीक है, ये रिप्रेजेंट क्या करता है, मल्टीपल कैरेक्टर। ठीक है, single gene equal to multiple character, यानी कि हम बात कर रहे हैं एक जीन बराबर बहुत से लक्षण जब होता है तो क्या हो जाता है, बहुप्रभाविता यानी कि pleiotropy हो जाता है। चलिए इसको हम लिखते हैं कि when a single gene represent multiple character is called pleiotropy. ठीक है, when a single gene represent more than one phenotype, ठीक है, more than one phenotype called pleiotropy, called pleiotropy. ठीक है, तो सीधा सा क्या हो जाएगा कि जब एक जीन, एक जीन एक से अधिक, जब एक जीन एक से अधिक दृश्य रूपों को प्रदर्शित करता है, तो उसे बहुप्रभाविता कहते हैं। तो उसे क्या कहते हैं, बहुप्रभाविता कहते हैं। इसके लिए उदाहरण की बात करते हैं बच्चा, तो उदाहरण में क्या हो जाएगा, पी के यू और स्टार्च सिंथेसिस। ठीक है, अब अगर हम पी के यू की बात कर रहे हैं तो ये ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है। ठीक है, उदाहरण की बात कर रहे हैं, एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं। एग्जाम्पल में यहां पर पहला तो आ जाएगा आपका पी के यू, क्या होता है इसको मैं बता रहा हूं अभी। दूसरा क्या हो जाएगा, स्टार्च सिंथेसिस। ये दो उदाहरण है। ठीक है, अब पीकेयू को लेते हैं तो पीकेयू इंसानों के अंदर हो जाता है और स्टार्च सिंथेसिस की बात कर रहे हैं तो ये आपके मटर के पौधे में हो जाएगा। ठीक है, अब दोनों ही क्या करते हैं, सिंगल जीन होने के साथ साथ बहुत सारे कैरेक्टर को भी रिप्रेजेंट करते हैं, बहुत सारे लक्षणों को भी दर्शाते हैं। जैसे अगर हम बात कर रहे हैं पीकेयू के पूरे नाम की तो फेनिल कीटोन यूरिया होता है। पीकेयू के पूरे नाम की बात कर रहे हैं तो इसको हम कहते हैं फेनिल कीटोन यूरिया। ये पीकेयू का पूरा नाम है। एक डिजीज है जो ऑटोसोमल रिसेसिव डिजीज है। बात समझ में आया? तो पहले आप इन पॉइंटों को नोट कर लीजिए। अब बात करते हैं कि फेनिल कीटोन यूरिया यानी कि पीकेयू होता कैसे है और फिर हो जाने के बाद वो क्या करता है। ठीक है, नोट कीजिए फटाक से इन पॉइंटों को। देखिए सिंपल सी बात, अगर हम पीकेयू की बात कर रहे हैं तो एक फेनिल एलेनिन नाम का केमिकल होता है जिसमें हाइड्रोक्सिलेशन करने पर यानी कि हाइड्रोक्सिल ग्रुप जोड़ने के बाद वो ट्रायोसिन अमीनो एसिड बन जाता है, जो T three T four hormone और मेलानिन, डोपामीन और आपके एड्रेनालिन को कंट्रोल करता है। यानी कि अगर हम बात करें फेनिल एमीन नाम का एक केमिकल होता है, फेनिल एमीन नाम का एक केमिकल होता है, इस फेनिल एमीन में क्या करते हैं हम OH ग्रुप को जोड़ देते हैं, यानी कि हाइड्रोलेशन कर लेते हैं।
ठीक है, OH ग्रुप जोड़ देते हैं तो ये टायरोसिन एमिनो एसिड बन जाता है, टायरोसिन एमिनो एसिड बन जाता है, ठीक है। फेनिल एमिन में क्या होता है, अगर हम OH ग्रुप को जोड़ दें, ठीक है, OH ग्रुप को जोड़ दें तो ये टायरोसिन एमिनो एसिड बन जाएगा। Then ये टायरोसिन एमिनो एसिड क्या करता है, बहुत सारे कैरेक्टर या बहुत सारे चीज़ों को कंट्रोल करने का काम करता है, जैसे T three and T four hormone जो होता है, टी थ्री और टी फोर हार्मोन को, मेलेनिन को, मेलेनिन क्या है भाई, मेलेनिन जो हमारे स्किन के कलर को डिटरमाइन करता है, स्किन के कलर को रिप्रेजेंट करता है उस चीज को, ठीक है, मेलेनिन को, ठीक है, मेलेनिन को। Then अगर हम बात कर रहे हैं डोपामिन को, डोपामिन जो हमारे ब्रेन से निकलता है, और अगर हम बात कर रहे हैं लास्ट में तो ये एड्रेनालिन को भी कंट्रोल करता है, एड्रेनालिन को भी क्या करता है, कंट्रोल करता है। तो देखो यहाँ पर एक सिंगल जीन होगा जो फेनिल एमीन बनाता है। अब वो फेनिल एमीन के अंदर OH ग्रुप जुड़ जाएगा तो ये फेनिल एमीन जो होता है, फेनिल एमीन न होकर के ट्रायोसिन एमिनो एसिड हो जाता है। अब ये ट्रायोसिन एमिनो एसिड क्या करवाता है, उस जीन से T four T three hormone के लिए कंट्रोल करने का काम करता है, रिप्रेजेंट करता है, मेलेनिन को कंट्रोल करता है, डोपामिन को कंट्रोल करता है और एड्रेनालिन को भी कंट्रोल करता है। आपका when pleiotropy gene deficient, ठीक है, जब आपका Pleiotropy जीन क्या हो जाए, डेफिशिएंट हो जाए, तो क्या होता है, जो ये आपका फेनिल एमीन होता है ना, फेनिल एमीन होता है, वो क्या करता है, फेनिल एमीन जो होता है वो आपका फेनिल पायरुविक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, फेनिल पायरुविक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। फेनिल एमीन जो होता है, phenyl amine phenyl pyruvic acid में कन्वर्ट हो जाएगा और ये जो होता है रिलीज होता है विथ यूरिया, यानी कि यूरिया जो आप मूत्र करते समय, मूत्र त्यागते समय करते हो, निकालते हो, उसके साथ ये बाहर निकलता है। यानी कि हम बात करें ये फेनिल एमीन है, फेनिल एमीन क्या होता है, कन्वर्ट हो जाता है फेनिल पायरुविक अम्ल के साथ, और ये फेनिल पायरुविक अम्ल क्या होता है, यूरिया के साथ उत्सर्जित होता है। बात समझ में आया इतना? एक बार फिर से देख लीजिए, एक जीन है जो फेनिल एमीन बनाता है, फेनिल एमीन पर अगर OH ग्रुप जुड़ जाए तो ये टायरोसिन अमीनो एसिड हो जाता है, जो कंट्रोल करता है T three T four hormone को, मेलानिन को, डोपामिन को और एड्रेनालिन को। अब अगर हम बात कर रहे हैं कि जब Pleiotropy जीन में डेफिशिएंट हो जाए यानी कि कम हो जाए, तो फेनिल एमीन जो होता है वो फेनिल पायरुविक एसिड बनाता है और ये रिलीज करता है यूरिया के साथ, बाहर निकलता है, यानी कि वही चीज हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। उसके बाद हम अगर नोट पॉइंट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो आपका पी के यू है, ये पी के यू है ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है, ठीक है, ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है, ठीक है। पी के यू क्या है, ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है। बात समझ में आया बेटा? इसको आप पॉइंट को नोट कर लीजिए। फिर चलते हैं दूसरे एग्जांपल को पढ़ते हैं। दूसरा एग्जांपल जो आपका था स्टार्च ग्रेन सिंथेसिस, ठीक है। चलिए अगर हम बात करें स्टार्च ग्रेन सिंथेसिस की, तो आपके पास मैं लिख देता हूं यहाँ पर स्टार्च ग्रेन सिंथेसिस, यानी कि अगर हम बात कर रहे हैं स्टार्च ग्रेन संश्लेषण, देखिए यहाँ पर जैसे हम बात कर रहे हैं एक कोई जीन है बी, ठीक है, जीन बी है, इस जीन बी के पास क्या होते हैं, दो ठो एलील होते हैं, एक तो कैपिटल बी होता है, एक क्या होता है स्मॉल बी होता है। अब जो कैपिटल बी वाला है ना वो क्या करता है, बड़े बड़े स्टार्च को निकालता है, ठीक है, बड़े बड़े साइज के स्टार्च को सिंथेसिस करता है। और जो स्मॉल बी है ना वो स्मॉल बी क्या करता है, छोटे छोटे साइज के स्टार्च को निकालता है, ठीक है, इस प्रकार से छोटे छोटे साइज को स्टार्च को निकालेगा। बात समझ में आई? यानी कि अगर हम बात कर रहे हैं तो जीन बी है जो है, जीन बी के पास एक कैपिटल बी एक स्मॉल बी है। कैपिटल बी क्या करता है, लार्ज साइज स्टार्च को सिंथेसिस करता है, लार्ज साइज स्टार्च सिंथेसिस, ठीक है। और जो स्मॉल बी है वो क्या करता है, स्मॉल साइज स्टार्च सिंथेसिस करता है। अब अगर हम बात कर रहे हैं जो भाई आपका ये बड़ा वाला है और ये छोटा वाला, हम दोनों को लेते हैं capital B capital B small B small B लेते हैं। अब दोनों को अगर हम क्रॉस करवाएं, ठीक है, देखो कैपिटल बी कैपिटल बी वाला मतलब बड़ा वा-, ये है, बड़ा बड़ा स्टार्च निकल रहा है, तो क्या होगा, ये गोल बीज को तैयार करता है, ठीक है। इस प्रकार से क्या करता है, ये एक गोल बीज को तैयार करता है। और स्मॉल वाला जो है वो क्या करता है, एक झुर्रीदार बीज को तैयार करता है, इस तरीके से, ठीक है, झुर्रीदार बीज को तैयार कर लेता है। अब दोनों के अगर हम गैमेट को ला ले, इस बार कैपिटल बी आ जाएगा, इधर क्या हो जाएगा, स्मॉल बी आ जाएगा। अब दोनों के बीच में अगर हम क्रॉस करवाते हैं बाबू, तो ये क्या हो जाएगा, कैपिटल और स्मॉल। तो जो आपका कैपिटल वाला डोमिनेंट होता है तो उसी का यहाँ पर फिनोटाइप देखने को मिल जाएगा, ठीक है, यानी कि सीड क्या होगा, राउंड कलर का देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और, और, और अगर हम बात करें तो ये राउंड तो होगा बट पूरी तरह से राउंड नहीं होगा, तो ये क्या होगा, इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट। तो इस प्रकार से ये आपका pleiotropy होता है। pleiotropy में अगर स्टार्च ग्रेन सिंथेसिस की बात कर रहे हैं तो एक जीन बी है जो जिम्मेदार होता है दो प्रकार के जीनोटाइप, जो दो प्रकार के फिनोटाइप होते हैं उसके लिए। क्या क्या, पहला जो फिनोटाइप होता है वो बड़े साइज के ग्रेन और दूसरा जो होता है वो छोटे साइज के ग्रेन के लिए होता है, ठीक है। तो मैं आशा करता हूं कि ये बातें आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। मिलते हैं आपसे अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। बने रहिए हमारे साथ बायोलॉजी पढ़ने के लिए।